हेलो बच्चों, मैं हूं आपका दोस्त kv sir और आज हम लोग बात करने वाले हैं specific heat capacity पे कुछ क्वेश्चंस की। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाइए और सर्च करिए यूट्यूब में physics daily Kanhaiya yadav, है ना। चलिए अब बात हम करते हैं कुछ क्वेश्चंस के। ठीक है बच्चों, अब हम बात करते हैं कुछ क्वेश्चन की और इस क्वेश्चन में देखते हैं क्या हमने किया है। तो वही जब इस क्वेश्चन की हम बात कर रहे थे तो हम लोगों ने सबसे पहले specific heat पढ़ा था, तो हमने देखा था कि specific heat वाटर के लिए क्या होता है, 1 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस। इसको जूल में चेंज किया, 1 कैलोरी इक्वल टू 4.2 जूल होता है, तो 4.2 जूल ग्राम डिग्री सेल्सियस लिख दिया। और ग्राम को जब मैं केजी में कन्वर्ट करूंगा तो क्या होगा, ten to power minus three, इसको ऊपर ले जाऊंगा तो कितना आ जाएगा, 4200 joule by kilogram degree Celsius होगा कि नहीं होगा, बोलो जरा। अब अगर मैं बात करूं आइस के लिए, तो आइस के लिए क्या होता है, one upon two calorie gram degree Celsius. फिर से वही बात कि कैलोरी को हम जूल में चेंज करें तो 4.2 जूल होता है, 1 कैलोरी इक्वल टू 4.2 जूल होता है, ये अपनी खोपड़ी में रख लें भाई। Upon two into gram degree Celsius, gram को मैं चेंज करूँ किलोग्राम में तो आ, हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये ऊपर चला गया डबल जीरो, तो four two double zero joule by आ, कितना हुआ, 2 किलोग्राम डिग्री सेल्सियस। और यहाँ पर अगर मैंने कट कर दिया तो ये कितना है, 2100 joule by kilogram degree Celsius. उसी तरह से मैं स्टीम की अगर बात करूँ तो हम लोग स्टीम के लिए क्या देखेंगे, one by two calorie gram degree Celsius. और फिर से कैलोरी को मैं जूल में चेंज करूँ तो 4.2 जूल होता है, 1 कैलोरी इक्वल टू, और ग्राम को मैंने चेंज किया, ग्राम को अभी चेंज नहीं किया, रहने दिया, 2 से इसको कट कर दिया, 2.1 joule by gram degree Celsius आ गया। और अगर मैं इस ग्राम को किलोग्राम में चेंज करूं तो हम लोग जानते हैं कि यहाँ पर आएगा कितना, ten power minus three kilogram, ऊपर चला गया तो मल्टीप्लाई होगा तो 2100 joule by kilogram degree Celsius. ये छोटी सी बातें थी, आपको आना चाहिए था। चलिए अब बात करते हैं कि एक क्वेश्चन की, कह रहा है heat is supplied to a substance of mass m such that its temperature changes from T to 2T, given a specific heat capacity is S is equal to A plus BT, calculate heat supplied. बच्चों हम लोग जानते हैं कि जब टेम्परेचर चेंज होता है तो हम लोग कौन सा फार्मूला लगाते हैं, Q is equal to M S del T। और जब स्टैंड चेंज होता है, जब स्टेट चेंज होता है, जब फेज चेंज होता है तो हम लगाते हैं Q is equal to M L। तो यहाँ पे देखिए चेंज हो रहा है क्या, टेम्परेचर। यहाँ पे स्टेट की कोई बात करी नहीं है तो Q is equal to हम लगाएंगे क्या, एम एस डेल टी। चूँकि लेकिन यहाँ पे specific heat वेरिएबल दे रखा है, तो देखिए वेरिएबल के लिए हम लोगों ने फार्मूला पढ़ा था Q is equal to ये integration M S D T. तो जरा ये भी देख लेते हैं ये आता कहाँ से है। हम लोगों ने पढ़ा तो यहाँ से S equal to del Q by M del T, अगर डेल टी बहुत टेंस टू जीरो बहुत कम है तो लिमिट टेंस टू जीरो किया del Q by M D T, तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ जाएगी D Q by M D T. और यहाँ पे अगर मैं, अ, डी क्यू इक्वल टू लिखना चाहूँ तो मैं लिखूँगा एम एस डेल टी।
D T sorry. तो मैं इसको इंटीग्रेट करूँ तो मुझे ये वाला फार्मूला मिल जाएगा। ये फार्मूला हम तब लगाएंगे जब हमारा specific heat capacity क्या हो, वेरिएबल हो। तो वेरिएबल तो है ही यहाँ पे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन पे। तो Q equal to M तो कांस्टेंट है, बाहर रख दिया, S की value A plus B T दे रखा है तो मैंने रख दिया, और कहाँ से कहाँ तक, T से टू टी तक, और यहाँ पर रख दिया मैंने बच्चों क्या, डी टी। ओके, अब इसको मैं सॉल्व कर सकता हूँ। सॉल्व करूँ तो क्या आएगा भाई, इसको सॉल्व करिए तो कितना आएगा बताइए, कितना आ जाएगा। तो यहाँ पर आएगा m तो कांस्टेंट है, ठीक, इसका डिफ्रेंशिएशन करें तो a है, तो एक जगह कितना A T plus B T square by कितना टू, और कहाँ से कहाँ तक लिमिट, टी से टू टी तक। बोलो हाँ, समझ में आया कि नहीं आया? आया ही होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे लिमिट की वैल्यू पुट कर दें तो क्यू इक्वल टू कितना आ जाएगा भाई, एम तो बाहर रहने दें, कितना पहले टू टी, यहाँ पे टी की जगह पे कितना टू टी रखेंगे तो कितना आ जाएगा, या फिर डायरेक्ट रखते चलूँ क्या, डायरेक्ट रखते चल रहा हूँ मैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ए रख दिया कितना टू टी माइनस टी, ये टी हो जाएगा माइनस में, प्लस बी और टी की जगह पे टू टी, तो टू टी का कितना हो जाएगा फोर टी स्क्वायर माइनस ये टी बाई कितना टू, है कि नहीं, ये तो है ही है, बोलिए। तो इसको अब सॉल्व करिए, देखिए कितना आएगा, टू टी में से टी गया तो बचा कितना, ये कितना आंसर आ गया भाई, ये आंसर आ गया ये एम, और यहाँ पे कितना ए और इंटू कितना टी प्लस क्या ये फोर टी स्क्वायर होगा ना बच्चे, four T square minus T square, तो कितना थ्री टी स्क्वायर, तो three T square into B by कितना टू, तो ये आपका आ गया आंसर। तो आप देख सकते हैं कि जो heat सप्लाइड होगा वो कितना होगा, M A T plus M B three T square by कितना टू। समझ में आ रहा है क्या बच्चों? तो ये इसका आ गया आंसर, ये अपने को सप्लाई करना पड़ेगा। तो ये आपको समझ में आना चाहिए कि जब हमारा क्या हो, वेरिएबल हो, जब हमारा वेरिएबल हो specific heat capacity, तो हम लोग क्या करते हैं, ये वाला फार्मूला लगाते हैं। चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, है ना बच्चों। चलो ठीक है, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। इसको नोट कर लीजिए, पॉज करिए, उसके बाद इसको नोट कर लीजिए, फिर क्वेश्चन नंबर टू हम लोग देखते हैं। ओके, चलिए बच्चों ठीक है, नोट करें जल्दी से फटाफट, हो गया होगा मेरे ख्याल से नोट आपका। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या दिया, कह रहा है specific heat of a substance varies with the temperature. फिर से देखिए क्वेश्चन दे रखा है, specific heat of a substance varies with the temperature as C equal to zero point two plus zero point one four T plus zero point zero two three T square calorie per gram degree Celsius. The heat required to raise the temperature of Of 2 gram of substance from 5 degree Celsius to 15 degree Celsius will be. फिर से बच्चों यहाँ पे जो specific heat है वो क्या है, वेरिएबल है, और टेम्परेचर कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है, सॉरी वेरिएबल है specific heat capacity भी, और फिर से यहाँ पे टेम्परेचर भी वेरिएबल है, 5 से 15 डिग्री सेल्सियस तक जा रहा है। तो हम लोग कौन सा फार्मूला लगाएंगे ज़रा बताइए। तो इसके लिए जो हम लोग फार्मूला लगाएंगे बच्चों वो ये होगा Q इक्वल टू कितना बताइए ज़रा, एम एस और कितना डी टी। यहाँ पे m तो हमारा क्या है, कांस्टेंट है, तो m को मैंने बाहर कर लिया, m मेरा बाहर आ गया और बचा क्या एस डी टी। तो s की वैल्यू रख दिया जाए, s की वैल्यू रखी है तो s की वैल्यू कितनी है, यहाँ पे c के फॉर्म में दिया है, इसको s बना लेते हैं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो कितना हो जाएगा, 0.2 plus 0.14 T plus 0.023 T square, और यहाँ पे क्या बच्चों, यहाँ पे डी टी है ना, टेम्परेचर है ये टी, और कहाँ से कहाँ तक है, 5 degree Celsius to 15 degree Celsius. तो रख दें हम 5 से 15 डिग्री सेल्सियस तक। तो बच्चों क्या आया, 5 तो हो गया बाहर, सॉरी एम तो हो गया बाहर, और एम की वैल्यू हम लास्ट में रख लेंगे, 2 किलोग्राम है, 2 ग्राम है, सॉरी 2 ग्राम है, तो लास्ट में इसको हम रख लेंगे। तो चलिए पहले इसको देखते हैं। तो अब इसको हम इंटीग्रेट करें तो बच्चे क्या आएगा, 0.2 और कितना टी है ना, प्लस कितना 0.14 और कितना T square by two plus कितना 0.023 और कितना यहाँ पे टी क्यू बाई थ्री, और लिमिट कहाँ से कहाँ तक, 5 से 15 डिग्री सेल्सियस तक। ये बातें मेरे ख्याल से सबको समझ में आई होंगी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, जरा देखते हैं जरा आगे क्या करना है। चलिए अब इसमें हम लोग क्या करें, वैल्यू पुट कर दें, तो वैल्यू पुट करते चलते हैं। एम की वैल्यू कितना, 2 है, ओके 2 ग्राम है। अच्छा यहाँ पे कितना 0.2 और 15 माइनस फाइव रखेंगे, 15 माइनस फाइव प्लस 0.14 और यहाँ पे क्या रखेंगे अब बाई टू, यहाँ पे क्या 15 का स्क्वायर माइनस फाइव का square, okay plus 0.023 और बाई कितना 3, और यहाँ पे क्या लिखेंगे बच्चों 15 का क्यू माइनस फाइव का क्यू, यही तो लिमिट तो ऐसे ही रखते हैं। बोलो बच्चे, इसको ऐसे लगा देते हैं तो क्या आएगा, अब इसको कैलकुलेट कर ले जरा फटाफट फटाफट इसको कैलकुलेट कर लिया जाए तो देखिए क्या आता है बच्चों। चलिए तो जब इसकी वैल्यू हम पुट करेंगे तो फाइव माइनस फिफ्टीन माइनस फाइव कितना हुआ, टेन हुआ, और zero point one four by two और यहाँ पे फिफ्टीन का square two twenty five minus twenty five और यहाँ पे zero point two three by three, fifteen का क्यू करेंगे three comma three seven five minus five का क्यू करेंगे वन टू फाइव। जब बच्चों इसको कैलकुलेट करेंगे तो आएगा एट्टी टू कैलोरी, ठीक है ना, ये इसका हो गया आंसर एट्टी टू कैलोरी, ठीक है ना।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और बच्चों अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें physics daily Kanhaiya Yadav, यूट्यूब में जाके सर्च करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं specific heat पे, एक बेहतरीन सा क्वेश्चन आपके लिए। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि दो लिक्विड हैं ए एंड बी, और उन कितने कितने पे हैं, are at 30 degree Celsius and 20 degree Celsius respectively. When the mix in the equal masses, the temperature of the mixture is found to be 26 degree Celsius, the ratio of specific heat of the both liquids. Okay, चलिए तो ये ए के बारे में है, लिक्विड ए, और ये दूसरा लिक्विड बी। इन दोनों के बारे में थोड़ा सा जो भी डेटा दिया हुआ है सबसे पहले इसको अपन लोग क्या करते हैं, लिख लेते हैं। तो ये कितने पे है, 30 डिग्री सेल्सियस पे, ये कितने पे है, 20 डिग्री सेल्सियस पे। मास दोनों का सेम है, ठीक है। Specific heat capacity इसका एस ए मान लीजिए, इसका एस बी मान लीजिए, दो चीज़ें हमने मान लिया। अब कह रहा है इन दोनों को जब हम मिलाते हैं तो जो हमारा मिक्सर होता है उसका जो टेम्परेचर आ रहा है कितना, 26 डिग्री सेल्सियस, जब दोनों को मिला रहे हैं तो, ठीक है ना। चलिए तो अब हम लोग क्या करें भाई, अब हम लोग क्या करें बच्चे, तो हम लोग देखिए अब एक चीज़ तो हम लोग जानते हैं कि heat loss, heat loss by A equal to heat gain by B. ये प्रिंसिपल ऑफ Calorimetry जब हम पढ़ाएंगे तो उसमें आपको और भी अच्छे तरीके से बताएंगे कि ये कैसे लिख रहा हूँ मैं, heat loss by A equal to heat gain by B, है ना। चलिए तो यहाँ पे heat कितना लॉस किया ए ने, तो heat ने कितना लॉस किया ए ने, तो लिख दे जरा। तो क्यू इक्वल टू कितना होता है ए के लिए, अगर मैं लिखना चाहूँ तो क्यू इक्वल टू हम लोग लिखेंगे क्या, एम एस और डेल टी, यही तो लिखते हैं। और बी के लिए अगर मैं लिखना चाहूँ तो मैं क्या लिखूंगा, क्यू बी की वैल्यू कितना लिखूंगा बच्चों बताओ, एम एस और ये इसके लिए ए, ये एस बी इंटू कितना डेल टी। तो यहाँ पे ये दोनों इक्वल कर लेंगे अभी हम लोग, ठीक है ना। तो रखिए ज़रा, तो चूँकि Q A equal to Q B हो जाएगा, है ना, जितना लॉस करेगा ए उतना ही गेन करेगा बी। तो यहाँ पे रखें, एम की वैल्यू तो दोनों तरफ सेम है, एम की वैल्यू में तो कोई चेंजेस नहीं है। एस ए रखा हुआ है, डेल टी भाई इसके पास टेम्परेचर कितना है, 30 डिग्री सेल्सियस, कहाँ पे आ रहा है, 26 डिग्री सेल्सियस, तो 30 माइनस 26 लिख लें, इक्वल टू क्यू बी की वैल्यू, इसका मास तो सेम है और specific heat capacity क्या है, बी है, और डेल टी की बात करें तो कहाँ जा रहा है ये 26, 20 से कहाँ पे आ रहा है, 26 पे, ये इंक्रीज कर रहा है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, 26 माइनस 20। बोलो बात समझ में आया क्या, मेरे ख्याल से समझ में आया होगा बच्चों। चलो आगे बढ़ते हैं। चलिए तो अब हम लोग इसमें एम तो एम से कैंसिल आउट हो गया और एस ए और यहाँ पे कितना बचा, यहाँ पे बच्चा बच्चों थर्टी में से ट्वेंटी सिक्स गया, फोर इक्वल टू एस बी और यहाँ पे कितना बचा, सिक्स बचा, है ना। तो S A by S B हम लोग क्या लिख सकते हैं, सिक्स बाई फोर लिख सकते हैं या थ्री बाई टू लिख सकते हैं, है ना। तो ये अब रेशियो कितना आ गया, थ्री बाई टू का। ओके, ये इसका हो गया क्या आंसर। बात समझ में आया आप सबको? ठीक है, तो S A by S B का, S A by S B का जो रेशियो आया वो कितना आया, थ्री बाई टू। ठीक है ना, ये आपका हो गया आंसर। मेरे ख्याल से बातें आपको समझ में आई होंगी। ठीक है, तो नोट करिए फटाफट, फिर से अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ओके बच्चों, चलिए पॉज करिए, नोट कर लीजिए, आगे बढ़ते हैं फिर। ठीक है ना, चलो चलिए एक बेहतरीन सा क्वेश्चन है, जरा इसको देखते हैं। कह रहा है कि two sphere of the same material with ratio of diameter one ratio two have their thermal capacity are in the ratio of. फिर से समझिए, कह रहा है कि the two sphere of the same material with the ratio of diameter one ratio two have their thermal capacities are in the ratio. Thermal capacity आपसे पूछा हुआ बच्चे, ध्यान दो, थर्मल capacity आपसे पूछा हुआ है। तो सबसे पहले तो हम थर्मल capacity का फार्मूला ही जान लें। देखिए थर्मल capacity का फार्मूला जो होता है बच्चों वो क्या होता है, बोलिए। थर्मल capacity का फार्मूला क्या होता है बच्चों, वो होता है मास इनटू specific heat, है ना, मास इनटू specific heat, ठीक है ना, ये होता है। तो अब इसका मुझसे पूछा है रेशियो, तो पहले वाले का मान लीजिए दो स्पेयर है, तो स्पेयर वन का थर्मल capacity की बात करें, for sphere one, for sphere one, तो थर्मल capacity का मास कितना हो गया एम वन, और specific heat मान लीजिए कितना है S one. For sphere two, for sphere two के लिए हम बात करें तो कितना एम टू और कितना एस टू, है ना, थर्मल capacity बोलिए। तो अब इसका रेशियो निकालना हो तो हम लोग क्या लिखेंगे, thermal capacity of sphere one by thermal capacity of sphere two equal to क्या लिखेंगे, M one S one by M two S two. ये बात लिखेंगे क्या? हाँ यही बात लिखेंगे। अच्छा एक बात और देखिए, इसमें क्या दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है कि आ, जो दो स्पेयर हैं सेम मटेरियल के बने हुए हैं, तो सेम मटेरियल के बने हैं तो ये रो तो सेम होगा, ठीक है, दोनों का, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दूँ rho one equal to rho two equal to कितना रो, ठीक है। With the diameter of one ratio two have their thermal capacity are in the same ratio, ठीक है। अच्छा सेम मटेरियल के हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि इनका जो मास होगा आ, उसको निकालना है अपने को, और इसका जो specific heat capacity होगा वो दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे, सेम मटेरियल है तो S one equal to S two होगा, या इसको मैं लिख लूँ क्या एस। तो यहाँ से मैं देख पा रहा हूँ कि एम वन यहाँ पे एस लिख लूँ, यहाँ पे एम टू एस लिख लूँ, ये कट गया है कि नहीं। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, अब कैपेसिटीज तो कट गए तो M one upon M two अपने पास बचा, और दिया क्या है, डायमीटर दिया हुआ है, तो मास की वैल्यू अपने को निकालनी है, ठीक है ना। तो मास के लिए हम लोग क्या फार्मूला जानते हैं, density equal to mass upon volume, density equal to mass upon volume होता है, या मास इक्वल टू मैं क्या लिखूँ, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, है कि नहीं। तो एक स्पेयर के लिए बात करूँ, फर्स्ट स्पेयर के लिए तो एम वन लिख लूँ मैं, तो M one equal to rho same होगा, वॉल्यूम कितना हो जाएगा four by three pi R one cube, है कि नहीं। एम टू के लिए भी क्या हो जाएगा, रो इंटू कितना four by three pi R two cube.